और 2023 MBBS एडमिशन सीज़न में आपका स्वागत है। और जैसा कि आपने मेरे लास्ट वीडियोस देखे होंगे, मैं नेपाल गया हुआ था। और सच बताऊं, मेरे कुछ क्लाइंट्स पिछले दो साल के, तीन साल के, और एक उनमें बहुत प्रिय हैं, ख़ास हैं, अलवर में रहते हैं वो यादव जी, जिनकी बिटिया का हमने एडमिशन कराया था। उनका मुझे बाकायदा फ़ोन आ गया कि कहते सर आप वीडियोस क्यों नहीं बना रहे हो, मैं चाहता हूँ कि आपके पास you know ज़्यादा क्लाइंट आए। मैं कहा नहीं सर, बहुत धन्यवाद आपकी शुभकामनाओं का, बट सच्चाई ये है कि हम तो वही पचास क्लाइंट का हमारा लिमिट है और वो अपने आप आ ही जाते हैं। तो खैर वीडियो बनाने का पर्पस कभी भी हमारा मार्केटिंग नहीं होता, और मैं हमेशा आपको कहता हूँ मैं आपको वो चीज़ें समझा दूँ ताकि आप दूसरों से धोखा ना खाएं, क्योंकि इंडिया में काउंसलर तो अपने आप को पाँच हज़ार लोग बोलते हैं, जेन्युइन काउंसलर शायद पचास होंगे, और पचास में और भी बहुत अच्छे काउंसलर्स हैं। फ़र्क ये है कि चूँकि हम सिर्फ पचास क्लाइंट्स का काम करते हैं तो अच्छा काम करते हैं। और ये भी समझाऊँ मैं मैं आपको कि चाहे आप हमें लें किसी और को लें, आपको ना प्रोसेस क्लियर होनी चाहिए, और शायद आपको ये भी क्लियर होना चाहिए कि काउंसलर का रोल क्या होता है। जब आप एक MBBS counselor लेते हैं ना तो उसका काम क्या है, और ये भी हो सकता है कि आपको काउंसलर की ज़रूरत ना पड़े, तो आपको बहुत क्लैरिटी मिल होगी कि काउंसलर आपको क्यों चाहिए, ठीक है। और इस छोटे से वीडियो के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं रहेगी। बहुत सिंपल से जब भी मेरे पास क्लाइंट्स आते हैं ना, और मैं जो मैं हमेशा अपना फर्स्ट सेशन बोलता हूँ, वो फर्स्ट सेशन बेसिकली मैं आपके लिए फ्री कर रहा हूँ आज, ताकि आपको एक क्लैरिटी लगे और आप बाबा को धोखा ना खाएं। देखिए बड़ा सिंपल हिसाब है ना, हिंदुस्तान में दो तरह के कॉलेज हैं, सरकारी या प्राइवेट। सिंपल, सरकारी के अंदर भी दो तरह के हैं, सी मतलब सेंट्रल सरकारी, केंद्र सरकारी, एस मतलब state government, central private, state private, right. चार तरह के कॉलेज हो गए, बहुत आसान है समझना। सेंट्रल गवर्नमेंट गिने चुने कॉलेज हैं, और देखिए सेंट्रल का मतलब ही है यहाँ पर ना कोई स्टेट कोटा नहीं है। MBBS की पढ़ाई हम बार बार जानते हैं ना कि स्टेट कोटा होता है। अगर मैं आपको किसी भी स्टेट का एग्जांपल दूं, लेट्स से दिल्ली, दिल्ली में फेमस एम्स दिल्ली क्या है, central government college, central government. जबकि बाकी सारे जो दिल्ली के कॉलेज हैं, लेडी हार्डिंग, मौलाना आज़ाद, यूसीएमएस, वो हैं स्टेट गवर्नमेंट। सिमिलरली पंजाब में GMC Patiala state government, AIIMS Bathinda central government, GMC Amritsar, GMC Faridkot, अब जो मोहाली में आ गया है, सब स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल प्राइवेट होती हैं डीम्ड यूनिवर्सिटीज़, जो नाम से नहीं पता चलेगा आपको। तो शारदा कॉलेज जो कि शारदा यूनिवर्सिटी के अंदर है, वो डीम्ड नहीं है, वो सेंट्रल प्राइवेट नहीं है, वो स्टेट प्राइवेट है, यूपी स्टेट प्राइवेट। जबकि संतोष मेडिकल कॉलेज गाजियाबाद, सुनने में कहीं उसमें यूनिवर्सिटी का नाम नहीं है ना, पर वो एक्चुअली डीम्ड यूनिवर्सिटी है, डीम्ड।
सेम डीम्ड यूनिवर्सिटी में बेसिकली कोई स्टेट कोटा नहीं होता। तो पूरे हिंदुस्तान में अगर इस समय बावन डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं, उनकी हर सीट पे पूरे हिंदुस्तानी का हक है पिचासी परसेंट। अब ये कुदरती बात है कि ये परसेंटेज सेम है तो ये भी पिचासी परसेंट होता है। और जैसा कि हम जानते ही हैं कि स्टेट कोटा के अंदर नॉर्मल सीटें होती हैं और इसमें से ही ऑल इंडिया कोटा निकलते हैं। मैं आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करूँगा। तो चलो पहले सरकारी की बात करते हैं। तो जैसा कि हमने कहा कि इस समय अगर सरकारी कॉलेज 300 से ऊपर हो चुके हैं तो गिन के सिर्फ 19 कॉलेज है जो सेंट्रल कॉलेज हैं, जो कि एम्स हो गए सारे 15 के 15 AIIMS, BHU, Banaras Hindu university, AMU और जिपमर पौंडीचेरी के दो कैंपस। गिन के ये कॉलेज सेंट्रल गवर्नमेंट कॉलेज हैं, क्योंकि इनके सारे फंड्स केंद्र सरकार देती है। तो ये कॉलेज किस स्टेट में प्रेजेंट है ना, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एम्स दिल्ली में एम्स को कोई रिजर्वेशन नहीं है, एम्स जोधपुर में राजस्थान को कोई रिजर्वेशन नहीं है, एम्स गोरखपुर में यूपी वाले को कोई फ़ायदा नहीं है। ये सारे सीटें पूरे हिंदुस्तानियों के लिए अवेलेबल हैं, बट डेफिनेटली इसमें वो कोटा होता है जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी। कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें भी NRI सीटें, जैसे एम्स दिल्ली में फेमस सात सीटें हैं। और यही आप बहुत फ्रॉड सुनते हो कि कोई आपसे कहता है मैं आपको एम्स NRI की सीट दिला दूंगा, मुझे एक करोड़ रुपया दे दो, और आप लोग दे देते हो। एम्स NRI, मैं वो भी समझाऊंगा आपको इसी वीडियो में। एम्स NRI का क्राइटेरिया बहुत क्लियर होता है जो सरकार कहती है। NRI मतलब होता है कि बच्चा या तो खुद NRI हो, उसको हम बोलते हैं NRI कैंडिडेट, और NRI स्पॉन्सर होता है कि बच्चे का पापा, मम्मी, दादा दादी, नाना नानी, पापा के सगे भाई बहन मतलब कि सगी बुआ, चाचा ताऊ, और मम्मी के सगे भाई बहन मतलब कि मामा और मौसी। मौसा भी अगर NRI है और मौसी नहीं है ना, तो वो NRI रिश्ता लागू नहीं होता। और वो रिश्ता इसलिए सरकारी NRI में तो बिल्कुल भी लागू नहीं होगा, प्राइवेट NRI में वो कैसे घपला होते हैं मैं वो भी आपको समझा दूंगा। घपला कह लीजिए या तो इसमें तो आप भूल जाइए, कभी भी कुछ भी हो सकता है। इस सब की काउंसलिंग MCC कराता है, तो MCC एक बॉडी होगी जो उसकी काउंसलिंग कराता है। स्टेट गवर्नमेंट, जैसे मैंने आपको बड़े से एग्जाम्पल दिए, हरियाणा की बात करें कल्पना चावला, PGMS Rohtak, UP की बात करें के जी K M U Lucknow, GVM Kanpur, Jaipur की बात करें SMS Jaipur, ये सब स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज हैं। इन सब कॉलेजों में 15% सीटें ऑल इंडिया कोटा के लिए निकाली जाती हैं और 85% सीटें उस स्टेट में रहती हैं, राइट, उस स्टेट के बच्चों के लिए। और फिर से सारी रिजर्वेशंस होती है कैटेगरी वाली। और कुछ कुछ स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में भी NRI सीट्स होती हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश के स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में NRI सीट है, राजस्थान के स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में NRI सीट्स हैं। और फिर ये NRI सीटों के रूल हर स्टेट में अलग होते हैं। कोई स्टेट ये कहता है कि पूरी इंडिया का NRI मेरे लिए बराबर है, जैसे हरियाणा में PGMS Rohtak में NRI सीट है, कल्पना चावला में भी शायद है, और पर हर स्टेट अपना रूल अलग लिखता है, क्योंकि मैंने कहा ना स्टेट गवर स्टेट की जो कॉलेजेस हैं उनकी सारे पॉलिसी स्टेट बनाता है, जबकि इसकी पॉलिसी सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट कॉलेज की। तो पीजीएमएस रोहतक की जो NRI सीट है उसमें किसका पहला हक है? आपको NRI तो होना ही पड़ेगा, लेकिन जो फंडामेंटली थे, अब जैसे आप जब बच्चा NRI है that means वो भी इंडियन नहीं है, लेकिन क्या वो एक ज़माने में हरियाणा का था क्या राजस्थान का था? तो क्या मैं सब, मेरे लिए सब बराबर है और मैं ज़्यादा मार्क्स वाले को सीट दूंगा, या मैं ये देखूंगा जो फंडामेंटली मेरे स्टेट से बिलोंग करता था उसको मैं पहले सीट दूंगा। तो जब NRI की बात आती है और हम NRI कैंडिडेट की बात करते हैं तो हम यही कहते हैं हमेशा प्रायोरिटी वन वो होती है स्टूडेंट जो खुद NRI है और वो उसी स्टेट से बिलोंग करता था जिस स्टेट की कॉलेज के अंदर NRI सीट है। नंबर टू, नंबर टू आपको प्रायोरिटी मिलेगी हमेशा वो स्टूडेंट जो NRI तो है पर वो दूसरे स्टेट से है। नंबर थ्री, स्टूडेंट के पेरेंट्स NRI हैं और वो उसी स्टेट के थे जिस स्टेट के कॉलेज की आप NRI मांग रहे हो। और फिर चौथा, दूसरा और पांचवा NRI स्पॉन्सर्ड। NRI स्पॉन्सर्ड कहा जाता है वही चाचा ताऊ दादा दादी एक्सेट्रा एक्सेट्रा को। प्राइवेट में आ जाओ, सेंट्रल में डीम्ड यूनिवर्सिटी जैसा मैंने कहा बावन है, तो famous Kasturba medical college Manipal, Bangalore, Jamshedpur, Bharati Vidyapeeth, D Y Patil, S R M Chennai, Amrita Kochi, ये सब डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं। इस साल नॉर्थ में दो डीम्ड यूनिवर्सिटीज नई आ गई हैं, अमृता फरीदाबाद और एम एम यू सादोपुर अम्बाला, जो एम एम यू ग्रुप की है, जिनका सोलन और मुलाना में पहले कैंपस था। स्टेट प्राइवेट कॉलेज हो गए, जैसा कि हरियाणा में Adesh, S G T Gurgaon, N C Sarana, UP की बात करें रामा हापुड़, रामा कानपुर, सरस्वती, राजस्थान की बात करें तांतिया गंगानगर, पैसिफिक उदयपुर, ये सब हो गए स्टेट प्राइवेट कॉलेज। ये अलग से क्यों मेंशन किया जाता है कि स्टेट प्राइवेट कॉलेज में फिर वो आता है कि कुछ स्टेट्स अलाउ करते हैं कि दूसरे स्टेट के बच्चे भी मेरे यहाँ पढ़ लें और कुछ स्टेट अलाउ नहीं करते, उसको हम बोलते हैं ओपन और क्लोज स्टेट। तो बिल्कुल हार्ड जो क्लोज स्टेट्स हैं वो हैं पंजाब, उड़ीसा, गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश भी काइंड ऑफ क्लोज्ड ही हैं और बाकी सब ओपन स्टेट्स हैं। स्टेट प्राइवेट कॉलेज के अंदर भी मोस्टली जो नॉर्मल सीटें मैनेजमेंट होती हैं, कुछ कुछ स्टेट प्राइवेट में NRI सीटें होती हैं, जैसे हरियाणा में है पर यूपी में नहीं है। और कुछ स्टेट के अंदर प्राइवेट कॉलेज के अंदर गवर्नमेंट फीस की सीट होती है, जैसा कि पंजाब में होती है जो साढ़े तीन लाख रुपए की फ़ीस हो गई, या कर्नाटका में, केरला में तो लाख रुपए की फ़ीस होती है। अब कुछ स्टेट गवर्नमेंट ने क्या करा है, जैसे राजस्थान, उन्होंने लगा कि भाई हम बच्चों को फ्री में क्यों पढ़ाएं, मतलब फ्री मतलब लाख रुपए साल, तो उन्होंने याद की जो नए सरकारी कॉलेज खोलो खोले उनको सेमी गवर्नमेंट का नाम दे दिया कि हम आपसे नौ लाख रुपए फीस लेंगे बस। बट वो सेमी गवर्नमेंट सीटें भी पहले उस स्टेट के डोमिसाइल के बच्चों के लिए ही हैं। वो पिचासी परसेंट, पंद्रह परसेंट ऑल इंडिया कोटा निकाल के पिचासी परसेंट स्टेट में आती हैं, राइट। तो हमें ध्यान रखना है कि हमें इनमें से कुछ नहीं मिलने वाला। तो होता क्या देखिए, हर स्टेट की काउंसलिंग अलग चलती है, सारे सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल प्राइवेट और 15% ऑल इंडिया कोटा, इन तीन तरह की सीट की काउंसलिंग एमसीसी कराती है, राइट। तो एमसीसी काउंसलिंग बॉडी है जो किसकी काउंसलिंग करा रही है? इन सब सीटों की, इन सब सीटों की और 15% स्टेट सरकारी। लेकिन अब हरियाणा स्टेट करेगा अपनी 85% स्टेट प्राइवेट और 100% स्टेट प्राइवेट और 85% स्टेट गवर्नमेंट। यूपी स्टेट करेगा 85% स्टेट गवर्नमेंट, 100% स्टेट प्राइवेट। उत्तराखंड करेगा 85% स्टेट गवर्नमेंट, 100% स्टेट प्राइवेट। तो इंडिया में जितने स्टेट्स हैं उतने की अलग काउंसलिंग होती है। तो मोटा मोटा 26 काउंसलिंग वो होती हैं और एक काउंसलिंग एमसीसी की, टोटल 27 काउंसलिंग्स इकट्ठे चल रही होती हैं। अब आप एक 300 नंबर वाले दिल्ली के रहने वाले हो, 300 नंबर में मान के चलते हैं कि हम सरकारी से तो भारी हो गए, थोड़ा सा और मैं कर लेता हूँ। आप 590 नंबर वाले दिल्ली के हो, विच मीन्स सरकारी मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती। आप एक एमसीसी की काउंसलिंग का भरोगे, आप कोशिश करोगे सेंट्रल गवर्नमेंट की 85% स्टेट गवर्नमेंट की, आप भरोगे दिल्ली का फॉर्म। अब दिल्ली वैसे यूनिक केस है, उस चैनल में वीडियो में लिखा हुआ है, पर आप दिल्ली के अंदर आईपी का फॉर्म भरते हो, जो आईपी के दो सरकारी कॉलेज जो काइंड ऑफ स्टेट के अंदर आ गए उनके लिए। बट अब आपको हरियाणा स्टेट की प्राइवेट कॉलेज चाहिए। और कभी कभार दिल्ली का बच्चा मुझे कहता है सर मुझे ना दिल्ली के आसपास का कॉलेज चाहिए। अब मैं कहता हूँ भाई दिल्ली के आसपास अगर मैं तुम्हारे लिए गुड़गांवा का एसजीटी देखता हूँ तो आपको हरियाणा प्राइवेट का फॉर्म पूरा भरना पड़ेगा। दिल्ली के पास ही आप नोएडा देखते हो तो आपको यूपी का फॉर्म भरना पड़ेगा। तीसरी तरफ आप कहते हो सर मेरे को जयपुर भी चलेगा, बहुत दूर नहीं है, बट एक चौथी काउंसलिंग आ गई राजस्थान की। आप कहते हो देहरादून भी बहुत दूर नहीं है, चलेगा देहरादून। अब आ जाता है राजस्थान की वो उत्तराखंड की काउंसलिंग, तो आपको 5 काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। 540 नंबर वाला हरियाणा का बच्चा, उसको उम्मीद है कि कर्नाटका स्टेट का उसको कॉलेज मिल सकता है मैनेजमेंट फीस वाला, जो कि 10 लाख रुपए साल की फ़ीस है, बहुत रीजनेबल है। राजस्थान डोमिसाइल का बच्चा 480 नंबर वाला केरला स्टेट प्राइवेट भरना चाहता है, सस्ती फीस है। बट उसके अलावा चूँकि राजस्थान के स्टेट प्राइवेट बहुत महंगे हैं, वो Haryana state private, UP state private में भी अप्लाई करना चाहता है। देखिए आप एक स्टेट का बच्चा दूसरे स्टेट के स्टेट गवर्नमेंट में तो जा ही नहीं सकता ना, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट तो 85% उस स्टेट के बच्चे के लिए है और 15% ऑल इंडिया कोटा में आ ही चुका है जहाँ कोई भी आ सकता है। बट उसका स्टेट प्राइवेट के लिए मुझे स्टेट का फॉर्म भरना है। तो जब हरियाणा स्टेट का फॉर्म खुलता है ना, तो हरियाणा का बच्चा तो हरियाणा के 85% गवर्नमेंट की भी ऑप्शन भरते हैं काउंसलिंग में और 100% प्राइवेट की भी भरता है। लेकिन वही यूपी का बच्चा या राजस्थान का बच्चा या महाराष्ट्र का बच्चा फॉर्म भरता है तो उसको गवर्नमेंट कॉलेज नज़र नहीं आते काउंसलिंग में, सिर्फ प्राइवेट नज़र आते हैं।
तो चूँकि ये बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, इसलिए you need a counsellor to guide you. अब मेरे पास एक फ़ोन आया, कहता सर मेरे तो 400 नंबर है, पंजाब में कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा, सरकारी या प्राइवेट, और मुझे सिर्फ पंजाब का फॉर्म भरना है। मैंने कहा प्रैक्टिकली आपको एक हमारे जैसे अच्छे काउंसलर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने एक ही फॉर्म भरना है, भरना ऊपर सरकारी नीचे प्राइवेट, और आपको पता है कि 400 नंबर में शुरू गुरु रामदास या आदेश भटिंडा मिल ही जाएगा, आप उससे खुश हो, आपको बिल्कुल काउंसलर की ज़रूरत नहीं है। ये मेरा जवाब था। फिर भी उसने बोला सर फिर भी आप अगर मुझे आपको रखना ही रखना ही है, मैं कहा देखिए तो मुझे आपको उससे खुद पचास हज़ार रुपये मांगते हुए शर्म आएगी, आप एक पंद्रह हज़ार रुपये दे दीजिएगा, मैं ये इंश्योर कर दूंगा कि आप फॉर्म में गलती ना करो, और जब आपको सीट अलोकेट हो जाए तो आपको कैसे जाके सीट को लेना है, कैसे जाके बाकी पेपर काम प्रोसेस करना है, वो मैं गाइड कर दूंगा, लेकिन बहुत ज़्यादा दिमाग इसमें मेरा लगेगा नहीं, तो मेरी फ़ीस भी आपके लिए सिर्फ पंद्रह हज़ार रुपये होगी। लेकिन हाँ, आप 400 नंबर पे ये देखते हो कि मेरे को ऑप्टिमल सीट मिल जाए, जो मैं हमेशा लोगों को कहता हूँ कि I will get you a optimal seat, which means फिर से अगर आप नॉर्थ इंडिया की बात करें, 400 नंबर पे हम सब जानते हैं the best college is Himalayan Jolly Grant Dehradun. Number two can be a debate between Shri Guru Ram Rai Dehradun and MMU Mullana. Now Amrita Faridabad has come into picture, MMU Sodepur has come into picture. Rajasthan के बच्चे के लिए एमजीएम जयपुर भी होता है। तो जब आपके पास ये छः सात ऑप्शंस हैं और ये हर ऑप्शंस अलग काउंसलिंग में आ रही है, सो उत्तराखंड में गए, एस आर एम बरेली यूपी में आ गया, उत्तराखंड के कॉलेज उत्तराखंड स्टेट काउंसलिंग में आ गए, सिर्फ एक कॉलेज एमएमयू मुलाना डीम्ड में आ गया, आदेश कुरुक्षेत्र हरियाणा में आ गया। तो मुझे आपके लिए पांचों के लिए फॉर्म भरना है, पांचों की प्रोसेस मैनेज करनी है, और ये भी इंश्योर करना है कि आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है जो लाख दो लाख रुपए जाता है वो कम से कम वेस्ट हो या ख़राब ना हो, उसके लिए हम आपसे अपनी पूरी फीस लेते हैं। लेकिन आपने डिसाइड कर दिया कि एक ही स्टेट भरना है, आप खुश हो उसी स्टेट में, तो शायद आपको हमारी ज़रूरत नहीं है और किसी की भी ज़रूरत नहीं है साठ सत्तर हज़ार रुपये देने की। हाँ, दस पंद्रह हज़ार रुपये आप देना चाहो ताकि आपसे गलती ना हो, वेरी वेल। अब काउंसलर्स आपको कैसे करते हैं, 95% सीटें बिल्कुल काउंसलिंग से मिलती हैं, इसमें कोई स्कोप नहीं है कुछ भी ऊपर नीचे होने का, इसमें कोई स्कोप नहीं है, इन सब में कोई स्कोप नहीं है, सिर्फ यहाँ और यहाँ थोड़ा स्कोप आता है। अब लोग फेमस है बहुत कि मध्य प्रदेश के स्टेट प्राइवेट कॉलेज की NRI सीट बाहर वाले बच्चों को मिल जाती है, क्योंकि मध्य प्रदेश के अंदर मेधावी छात्र योजना चलती है। बिल्कुल ठीक, ज़्यादा मैं खुल के बोल नहीं सकता वीडियो में, बट मध्य प्रदेश में जुगाड़ हो जाता है, मैं खुल के कह रहा हूँ। और मध्य प्रदेश के स्टेट प्राइवेट कॉलेजों में जो NRI सीट की फ़ीस होती है, मतलब 90 लाख के पैकेज में आपको नॉन मध्य प्रदेश के बच्चे को मिल जाती है, जो अक्सर नहीं मिल सकती थी। पर प्रॉब्लम आप लोग क्या गलती करते हो ना, चूँकि का मध्य प्रदेश में होता है तो आपको लगता है एम्स में भी हो जाएगा, एम्स में नहीं होता है, ये मध्य प्रदेश में हो रहा है, क्योंकि जहाँ पर भी NRI सीट की काउंसलिंग कॉलेज करता है और वो कॉलेज प्राइवेट होना चाहिए। देखिए, जो सरकारी कॉलेज है ना, उसको घपला करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। सरकार बहुत बड़ी चीज़ है, उनके पास पैसे की कोई कमी नहीं है। जहाँ पर भी स्टेट कॉलेज है, स्टेट प्राइवेट कॉलेज या सेंट्रल डीम्ड, और जब एक राउंड कॉलेज में हो रहा होता है, दैट मीन्स आपके पेपर्स कॉलेज वाला चेक कर रहा है, उस मौके पर उनके हाथ में होता है कि वो अपने पेपर को कितने ढंग से चेक करें। तो मध्य मध्य प्रदेश में या कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में जो आपको NRI सीट मिल जाती है, जबकि आप ऑफिशियली NRI नहीं भी हो, क्योंकि वो जो आपका पेपर चेक कर रहा है ना, वो इग्नोर कर देता है और उस पेपर को कोई डबल चेक तो कर नहीं रहा है। जहाँ सरकारी बंदा पेपर आपका चेक कर रहा है वहाँ पर आपका काम हो ही नहीं सकता दूसरे चैनल से। लेकिन जहाँ प्राइवेट बंदे चेक कर रहे हैं, कॉलेज ही प्राइवेट है, उन्हीं के बंदे आपका पेपर चेक कर रहा है और उसको मालूम है कि वो आपको NRI सीट देना चाहता है क्योंकि आपको ज़्यादा फीस मिलेगी आपके थ्रू, तो वो आपको अलाउ कर देता है। सो इंडिया में बिल्कुल चुने हुए कॉलेज हैं जहाँ पर ये NRI सीट आपको बिना NRI होते हुए मिल जाती है NRI की फ़ीस पे। इसलिए आपको अच्छा कॉलेज मिल जाता है जबकि आप NRI नहीं थे, और वो गिने चुने कॉलेज हैं। जामिया हमदर्द ये नहीं करेगा, कस्तूरबा ये बिल्कुल भी नहीं करेगा, और जो करते हैं वो हमें मालूम है, वो वीडियो में नाम नहीं ले सकता। सिमिलरली कुछ स्टेट्स के प्राइवेट कॉलेज हैं जहाँ पर ये हो जाता है। मैंने आपको एक ब्रॉड फिगर बता दी कि मध्य प्रदेश में मोस्टली हो जाता है और ऐसे कुछ और जगह हो जाता है। इसके अलावा कहीं और कोई जुगाड़ नहीं हो सकता। तो समझ गए आप, आप समझिए आपको काउंसलर क्यों चाहिए। अगर आप ऑप्टिमल सीट लेना चाहते हैं, मतलब मैं हमेशा अपने क्लाइंट्स को एक बात बोलता हूँ बस, अगर आपके 400 नंबर हैं, 450 नंबर है, 320 नंबर हैं, जो सीट मैं आपको लोकेट कराऊंगा उस सीट से बेहतर सीट आपसे कम नंबर, ज़्यादा नंबर, कम नंबर वाले को नहीं मिली होगी। तो आप ये नहीं कहेंगे मुझे सर आपने जो है 320 में ये वाला कॉलेज दिला दिया और मेरे किसी जानकार, मतलब ये वाला कॉलेज दिला दिया और मेरे किसी जानकार को 310 नंबर में मुझसे बेहतर कॉलेज मिल गया, और बेहतर एक ऑप्टिमल वर्ल्ड है। आपको मैंने कॉलेज 80 लाख के पैकेज का दिलाया है, उस बंदे ने सवा करोड़ के पैकेज का ले लिया, फिर तो बात अलग ही होगी ना। लेकिन अगर मैंने आपको 90 लाख के पैकेज का कॉलेज अलोकेट करा दिया है तो ये हमारा आपको वादा रहता है कि आपके से कम नंबर वाले को उससे बेहतर कॉलेज नहीं मिला होगा, और उस चीज़ की हम मेहनत करते हैं और उस मेहनत के ही हम साठ हज़ार, पचहत्तर हज़ार या एक लाख रुपए चार्ज करते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि आपके कितने मार्क्स हैं। तो ये है पूरा प्रोसेस, और आप इसको ध्यान से समझिए, वीडियो को बार बार देखिए ताकि आप हमें लें, किसी और अच्छे काउंसलर को लें, लेकिन फ्रॉडियों के हाथ में बिल्कुल ना फंसे। तो मुझे बड़ी ना शर्म आती है, हंसी आती है जब मैं न्यूज़ में पढ़ता हूँ कि किसी ने 50 लाख दे दिए मौलाना आज़ाद की सीट के, किसी ने 1 करोड़ रुपया दे दिया एम्स की NRI सीट का, और वो बच्चे लोग भाग गए। और जिस काउंसलर से आप बात कर रहे हैं, मिल रहे हैं, कम से कम उस काउंसलर के अपने क्रेडेंशियल देख लीजिए ना, वो काउंसलर कहाँ रहता है, उस काउंसलर की खुद की पढ़ाई क्या है, उसका परिवार क्या है, उसका खुद का हिसाब किताब क्या है। मतलब चार एक जो खुद एक बाईस साल के लड़के से छड़े से लोग हैं जो नोएडा में किराए के ऑफिस में बैठे हुए हैं और आप उनके हाथ में पचास लाख दे आते हो, तो शायद आप ही बेवकूफ़ हो थोड़े से। आपका दिन शुभ हो। हमसे संपर्क करना चाहें nine six four three three six two three two zero पे कॉल कीजिए। धन्यवाद, बाय बाय।